Most welcome to all my dear friends. कैसे हो आप सभी? पिछले वीडियो में मैंने 50 MCQ types question cover किए थे, जो कि हमारे ब्लड से, हार्ट से और सर्कुलेटरी सिस्टम से थे, और उसी में हमने उसको पार्ट वन बनाया था। और इस वीडियो में भी हम 50 MCQ types question cover करेंगे और ये हमारा Part -2 रहेगा। और ऐसे ही हम 250 MCQ types question cover करेंगे, ठीक है, चार पार्ट में। तो ये हमारा Part -2 है। तो इसका सबसे पहला क्वेश्चन है, which blood cell present highly in blood, यानी कि अगर हमारे ब्लड में पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सी सेल्स पाई जाती है, तो आपको पता होना चाहिए कि हमारी ब्लड में सबसे ज़्यादा मात्रा में आरबीसी पाई जाती है। आरबीसी का मतलब होता है red blood cells. Which cells present very low quantity in blood. अब आपसे ये पूछा जाए कि हमारे ब्लड में सबसे कम मात्रा में कौन सी सेल पाई जाती है, तो आपको बताना है डब्ल्यूबीसी। डब्ल्यूबीसी यानी कि white blood cells. Which blood cells absent nucleus. अब हमारे ब्लड में ऐसी कौन सी सेल्स होती है जिसमें न्यूक्लियस अब्सेंट होता है, यानी कि हमारे ब्लड में, हमारे खून में ऐसी कौन सी सेल्स कोशिका होती है जिनमें न्यूक्लियस यानी कि केंद्रन, केंद्रक अब्सेंट होता है, अनुपस्थित होता है, तो आरबीसी में, यानी कि आरबीसी में न्यूक्लियस अब्सेंट होता है। लार्जेस्ट ब्लड सेल्स, यानी कि जो हमारे ब्लड में तीन सेल्स पाई जाती हैं उनमें सबसे बड़ी सेल्स कौन सी होती है, तो डब्ल्यूबीसी, यानी कि जो वाइट ब्लड सेल्स यानी श्वेत, श्वेत रुधिर, अ, कोशिका जो होती है वो सबसे बड़ी कोशिका होती है, यानी कि ब्लड की। हम यहाँ पर पार्टिकुलर ब्लड की बात कर रहे हैं, हम यहाँ पर ह्यूमन बॉडी की सेल सबसे बड़ी कोशिका की बात नहीं कर रहे हैं। तो ये चीज़ आप अच्छे से दिमाग में रखिएगा कि जो हमारे ब्लड की सबसे लार्जेस्ट सेल होती है वो डब्ल्यूबीसी होती है। स्मॉलेस्ट ब्लड सेल्स, यानी कि हमारे जो ब्लड में सबसे छोटी कोशिका होती है उसको हम प्लेटलेट्स कहते हैं, या फिर कभी-कभी प्लेटलेट्स ऑप्शन में नहीं दिया तो आप आरबीसी भी टिक कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बीएसएफ एएसआई में पूछा गया क्वेश्चन है कि स्मॉलेस्ट ब्लड सेल्स कौन सी होती है, तो आपको पता होना चाहिए। और वहाँ पर ऑप्शन में ये दोनों दिया था, तो इसलिए आपको जब दोनों दिया रहे तो आपको प्लेटलेट्स पर टिक करना है, यानी कि स्मॉलेस्ट ब्लड सेल्स प्लेटलेट्स, या फिर और प्लेटलेट्स नहीं दिया तो आरबीसी। लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी, यानी कि मैंने अभी आपको बताया था कि जो है ऐसी कौन सी सेल्स होती हैं या ब्लड सेल्स होती हैं जो कम मात्रा में हमारे ब्लड में पाई जाती हैं, तो वो डब्ल्यूबीसी थी। और अगर ये पूछा जाए कि सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी कौन सी हो जा होती है, तो मोनोसाइट्स होती हैं। जो डब्ल्यूबीसी होती हैं हमारी पांच टाइप्स की होती हैं, neutrophils, eosinophils, basophils, monocytes and lymphocytes. तो अगर पूछा जाए कि सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी यानी लार्जेस्ट डब्ल्यूबीसी कौन सी होती है, तो मोनोसाइट्स। जो मोनोसाइट्स होती है वो सबसे बड़ी वाइट ब्लड सेल्स होती हैं।
स्मॉलेस्ट डब्ल्यूबीसी यानी कि सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी कौन सी होती है, तो आपको पता होना चाहिए कि लिम्फोसाइट्स जो होती है वो सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी होती हैं, यानी कि सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी कौन सी होती है, lymphocytes. Longest cells of human body, अब यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन है कि longest cells of human body यानी कि सबसे लंबी कोशिका हमारे ह्यूमन बॉडी की कौन सी होती है, तो वो आपको पता होना चाहिए न्यूरॉन जो होती है वो सबसे लॉन्गेस्ट सेल्स होती हैं हमारी ह्यूमन बॉडी की। Smallest cells of human body, ठीक है, मैंने बताया कि लॉन्गेस्ट सेल्स जो होती हैं वो न्यूरॉन्स होती हैं हमारी ह्यूमन बॉडी की, मनुष्य के शरीर की, और जो सबसे छोटी कोशिका होती है मानव शरीर की वो स्पर्म होती है। स्पर्म कहाँ पर पाया जाता है, मेल्स में। Largest cells of human body, अगर लार्ज, ठीक है, अगर बड़ी की बात करेगा तो फीमेल्स एग यानी कि ओवम जो होता है वो सबसे लार्जेस्ट सेल होता है ह्यूमन बॉडी। एक लॉन्गेस्ट होता है, एक लार्जेस्ट होता है। अगर लॉन्गेस्ट की बात करेगा तो आपको न्यूरॉन्स याद रखना है, और लार्जेस्ट की बात करेगा तो आपको फीमेल्स एग या फिर ओवम दिया रहेगा तो उस पर टिक करना है। Largest cell in the world, अगर पूछा जाए कि संसार में या फिर वर्ल्ड में सबसे लार्जेस्ट सेल कौन सा होता है तो आपको पता होना चाहिए कि ऑस्ट्रिच एग यानी कि जो शुतुरमुर्ग का अंडा होता है, ऑस्ट्रिच एग होता है, ये सबसे लार्जेस्ट सेल होता है वर्ल्ड में, ठीक है। और इसकी लेंथ क्या होती है, पंद्रह से अठारह सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट आपका ट्वेल्व नंबर का, बारह नंबर का क्वेश्चन है, smallest cell in the world यानी कि सबसे छोटी कोशिका वर्ल्ड में, वर्ल्ड की, संसार की सबसे छोटी कोशिका का नाम क्या है, तो आपको पता होना चाहिए माइकोप्लाज्मा जो होती है वो वर्ल्ड की सबसे छोटी कोशिका होती है, स्मॉलेस्ट सेल होती है, और इसका साइज जो होता है वो टेन माइक्रोमीटर होता है। और सबसे बड़ी कौन सी होती है, ऑस्ट्रिच एग। तेरह नंबर का क्वेश्चन है नॉर्मल रेंज ऑफ आरबीसी, जो आरबीसी होता है, रेड ब्लड सेल्स होता है, इनकी नॉर्मल रेंज कितनी होती है, तो इनकी नॉर्मल रेंज चार से छः मिलियन पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड होती है, यानी कि पर माइक्रोलीटर ब्लड में ये चार से छः मिलियन पाए जाएंगे। और जो आरबीसी होती हैं सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाने वाली ब्लड सेल्स होती हैं, यानी कि हमारे ब्लड में कौन सी सेल्स सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, तो वो आरबीसी पाई जाती है सबसे ज़्यादा मात्रा, और सबसे कम डब्ल्यूबीसी। आरबीसी डिस्कवर्ड बाई, ये भी क्वेश्चन एसएससी सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन है कि आरबीसी डिस्कवर्ड बाई, ठीक है, आरबीसी की खोज किसने की, तो आपको पता होना चाहिए कि एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने आरबीसी की खोज की थी, ठीक है, किसने की थी, Antony von Leeuwenhoek.
Where the formation of RBC, यानी कि जो आरबीसी होती है वो कहाँ पर बनती हैं, कहाँ पर बनती है, या आरबीसी का निर्माण कहाँ पर होता है, तो बोन मैरो में आरबीसी का निर्माण होता है। ये, ये भी क्वेश्चन बीएसएफ एएसआई में पूछा गया था 2021 में, 16 नंबर का। लाइफ स्पैन ऑफ आरबीसी, जो आरबीसी का लाइफ स्पैन यानी जीवन काल होता है वो कितने दिन का होता है, तो 120 यानी कि 100 से 120 दिन का होता है। आरबीसी का लाइफ स्पैन 120 डेज का होता है। Where the breakdown of RBC, 17 number का क्वेश्चन है, आरबीसी का ब्रेकडाउन कहाँ पर होता है, यानी कि जो हमारी आरबीसी टूटती हैं या फिर ब्रेकडाउन ऑफ आरबीसी कहाँ पर होता है, breakdown of RBC takes place, यानी कि आरबीसी का ब्रेकडाउन कहाँ पर होता है, तो स्प्लीन अथवा लीवर में होता है। तो ज़्यादा मात्रा में स्प्लीन में होता है और स्मॉल अमाउंट में लीवर में भी होता है। ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी, यानी कि ग्रेवयार्ड का मतलब होता है कब्रिस्तान। आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है या फिर किस ऑर्गेन्स को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है, तो स्प्लीन को, स्प्लीन को आरबीसी का ग्रेवयार्ड कहा जाता है। 19 नंबर का question, spleen is a part of which system, यानी जो हमारे बॉडी में जितने भी सिस्टम पाए जाते हैं तो स्प्लीन किस सिस्टम का पार्ट होता है, तो स्प्लीन जो होता है वो लिम्फेटिक सिस्टम का पार्ट्स होता है। कभी-कभी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। Which organ called blood bank of RBC और blood bank of our body, यानी कि हमारी बॉडी का ब्लड बैंक किसे कहा जाता है या फिर आरबीसी का ब्लड बैंक किसे कहा जाता है, किस ऑर्गन्स को, किस अंग को हमारी बॉडी का ब्लड बैंक कहा जाता है, तो वो स्प्लीन होता है। स्प्लीन को हमारे आरबीसी का ब्लड बैंक या फिर हमारी बॉडी का ब्लड बैंक कहा जाता है। ट्वेंटी वन नंबर का question, which organs have regenerating power, यानी ऐसा कौन सा ऑर्गन्स होता है, अंग होता है जिनमें रीजनरेट होने की शक्ति पाई जाती है, यानी रीजनरेटिंग पावर होती है, यानी कि जो ऑर्गन्स अगर डैमेज हो गया है तो वो तुरंत ही जो है रीजनरेट होकर के पुनः वैसा हो जाएगा। तो वो लीवर एक ऐसा ऑर्गन्स होता है जिनमें रीजनरेटिंग पावर पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 22 नंबर का, which cell have regenerating capacity, ऐसी कौन सी सेल्स होती हैं जिनमें रीजनरेट, रीजनरेटिंग कैपेसिटी पाई जाती है, यानी कि जिनमें पुनः निर्माण होने की क्षमता पाई जाती है। तो ऐसी कौन सी सेल्स होती हैं जो लीवर में सेल्स पाई जाती हैं, इनको हम हिपैटिक सेल्स भी कहते हैं, यानी कि जो लीवर की सेल्स होती हैं इनमें रीजनरेटिंग कैपेसिटी होती है, यानी कि ये अगर डैमेज होंगी तो ये पुनः तुरंत जो है फिर से वैसे ही निर्माण हो जाएंगी। ठीक है, 23 number question, study of liver called, study of liver called यानी कि जिसमें हम लीवर का स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं, उसको क्या कहा जाता है, हिपैटोलॉजी।
Shape of RBC, RBC का शेप कैसा होता है? बाई कनकेव शेप का होता है। 25 नंबर का question, before binding with O two the shape of RBC. अगर जो हमारी ऑक्सी आरबीसी होते हैं अगर वो ऑक्सीजन से बाइंड नहीं हुई हैं तो उनका शेप कैसा होता है? राउंड शेप का होता है। ये क्वेश्चन जो है आरआरबी पैरामेडिकल में पूछा गया था रेलवे में, ठीक है। यानी कि अगर हमारी आरबीसी हैं वो ऑक्सीजन से बाइंड नहीं हुई हैं तो उनका शेप कैसा होता है? तो राउंड शेप का होता है। What is the function of RBC, ये क्वेश्चन भी आरआरबी में पूछा गया था कि what is the function of RBC, जो आरबीसी का फंक्शन क्या होता है। तो उसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए थे, लेकिन मैं यहाँ पर ओनली आंसर आंसर बता रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से दिमाग में आपके सेट हो जाए, ठीक है। जो आरबीसी का फंक्शन होता है वो क्या होता है? O two and CO two transportation, या फिर आप कह सकते हैं कि O2 को कैरिंग करना, ठीक है, और CO2 को वापस रिटर्न करना, ऑक्सीजन को कैरी करना हमारी पूरी बॉडी में और CO2 को हमारी पूरी बॉडी से बाहर निकालना ही हमारे आरबीसी का काम होता है। What is the name of respiratory pigment, ये क्वेश्चन भी सीआरपीएफ पैरामेडिकल में पूछा गया था। तो what is the name of respiratory pigment, हमारा जो रिस्पायरेटरी पिगमेंट होता है उसका नाम क्या होता है? तो उसका नाम होता है हीमोग्लोबिन। जो हीमोग्लोबिन होता है ये रिस्पायरेटरी पिगमेंट होता है। नेक्स्ट 28 नंबर का question, how many molecules of O two transport by one molecule of H B, यानी कि how many molecules of O two transport by one molecule of H B. एक हीमोग्लोबिन के एक मॉलिक्यूल से कितने मॉलिक्यूल्स ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन होता है, यानी कि अगर एक मॉलिक्यूल्स है हीमोग्लोबिन का तो उससे चार मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट होंगे, यानी कि हीमोग्लोबिन का एक मॉलिक्यूल्स कितने ऑक्सीजन के साथ बाइंड करता है सिंपली, तो फोर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स के साथ बाइंड करता है, यानी कि हीमोग्लोबिन का एक मॉलिक्यूल्स ऑक्सीजन के चार मॉलिक्यूल्स को ट्रांसपोर्ट करता है या कैरी करता है। Which acid present in cold drinks, जो कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं उनमें कौन सा एसिड प्रेजेंट होता है? कार्बोनिक एसिड। जो हमारा कोल्ड ड्रिंक्स जो हम पीते हैं उनमें कार्बोनिक एसिड प्रेजेंट होता है। One gram H B contains iron, यानी कि एक ग्राम हीमोग्लोबिन कितने आयरन्स को कंटेन करता है, यानी कि एक ग्राम हीमोग्लोबिन में आयरन की कितनी मात्रा उपस्थित होती है, यानी कि एक ग्राम हीमोग्लोबिन है तो उसमें three point four seven milligram iron की मात्रा उपस्थित होती है, या फिर परसेंटेज में पूछा जाए तो zero point three four seven. ये क्वेश्चन भी B S F A S I में पूछा गया था।
2021 में कि one gram haemoglobin contains how many irons, यानी कि एक ग्राम हीमोग्लोबिन कितने आयरन्स को कंटेन करता है, तो आपको पता होना चाहिए। और वहाँ पर परसेंटेज में आंसर दिया गया था, तो zero point three four seven, एक ग्राम haemoglobin zero point three four seven percent iron को कंटेन्स करता है। थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन है, one molecule of H B contains how many iron atoms, यानी कि हीमोग्लोबिन का एक मॉलिक्यूल्स कितने आयरन एटम्स को कैरी करता है, तो चार आयरन एटम्स को कैरी करता है। अगर ये एक हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल है, मान लीजिए ये एक एच बी का मॉलिक्यूल्स है, तो ये कितने आयरन्स को कैरी करेगा, तो चार आयरन्स को, एक दो तीन चार, इनमें चार आयरन्स जो है रहेंगे। यानी कि one molecules of H B contains how many iron atoms. ये सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इस पर आप अच्छे से फोकस कीजिए कि जो हमारा हीमोग्लोबिन का एक मॉलिक्यूल्स होता है वो कितने ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है, ऑक्सीजन के कितने मॉलिक्यूल्स को, तो वो भी चार मॉलिक्यूल्स को ट्रांसपोर्ट करता है। और अगर ये पूछा जाए कि एक molecules of H B, one molecules of H B contains how many iron, यानी कि एच बी का एक मॉलिक्यूल्स कितने आयरन्स को कंटेन्स करता है, यानी कि उसमें आयरन्स के कितने आयरन एटम्स जो हैं, कितने आयरन एटम्स जो है उसमें उपस्थित होते हैं एक मॉलिक्यूल, यानी कि one molecule of H B में, हीमोग्लोबिन के एक मॉलिक्यूल्स में चार आयरन एटम्स उपस्थित होते हैं। सिंपली ये याद रखिए कि हीमोग्लोबिन के एक मॉलिक्यूल में चार आयरन एटम्स उपस्थित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, one molecule of H B carry how many molecules of oxygen. ये क्वेश्चन फिर से शायद रिपीट हो गया है, तो इसको आ, मैंने आपको बताया था कि एच बी का जो हीमोग्लोबिन का एक मॉलिक्यूल होगा वो कितने ऑक्सीजन को कैरी करता है, तो ऑक्सीजन के चार मॉलिक्यूल्स को कैरी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one M L blood contains how many iron. जो वन एम एल ब्लड होता है वो कितनी मात्रा में आयरन उसमें उपस्थित होता है, यानी कि एक एम एल ब्लड में ज़ीरो पॉइंट फाइव मिलीग्राम आयरन उपस्थित होता है। अगर हम एक ब्लड एक एम एल ब्लड किसी का निकालते हैं तो उसका ज़ीरो पॉइंट फाइव मिलीग्राम आयरन उसकी बॉडी से निकलता है, यानी कि वन एम एल ब्लड में कितना आयरन होता है, zero point five milligram. Next question thirty four, one unit of blood contains how many iron, यानी कि अगर एक यूनिट ब्लड में कितने मात्रा में आयरन उपस्थित होता है। अगर हम जब ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं या ब्लड डोनेशन करते हैं, ठीक है, तो एक यूनिट ब्लड निकाला जाता है या फिर एक यूनिट ब्लड किसी पेशेंट में ट्रांस पोर्ट, सॉरी ट्रांसफ्यूजन उसमें किया जाता है तो उसमें उस वन यूनिट ब्लड में कितनी मात्रा में आयरन होता है, तो ढाई सौ मिलीग्राम होता है, यानी कि ढाई सौ मिलीग्राम उसमें आयरन प्रेजेंट होता है। ठीक है, वन यूनिट यानी कि मान लीजिए फोर फिफ्टी एम एल का वन यूनिट है तो उसमें दो सौ पचास मिलीग्राम आयरन प्रेजेंट होगा। Nucleus absent in RBC, nucleus जो होता है वो कौन सी ब्लड सेल्स में एब्सेंट होता है, तो आरबीसी में जो है न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। थर्टी सिक्स नंबर का question, nucleus present in which red blood cells, यानी कि न्यूक्लियस जो होता है वो ह्यूमन जो मनुष्य होते हैं उनकी जो ब्लड में आरबीसी होती हैं उसमें न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। लेकिन एक ये अपवाद है, जो कैमल, ऊंट और लामा होते हैं उसमें उनकी आरबीसी में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में कि nucleus present in which animals या फिर विच उसको क्या कहते हैं, जीव, यानी कि किस जीव के अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, किस जीव की आरबीसी में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि ऊंट में और लामा, यानी कि ऊंट और लामा में, कैमल एंड लामा में जो है, कैमल एंड लामा की आरबीसी में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। अगर ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन, ह्यूमन की आरबीसी में न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, लेकिन ये अपवाद है कि कैमल और लामा की जो आरबीसी होती हैं उनमें न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक उपस्थित होता है। बाकी सब में, बाकी सब की आरबीसी में केंद्रक जो है अनुपस्थित होता है। डिक्रीजेस ऑफ आरबीसी में भी अगर आरबीसी का डिक्रीजेस होगा यानी कि कमी होगी तो उस वो कंडीशन कौन सी हो सकती है, एनीमिया कंडीशन हो सकती है, यानी कि उस कंडीशन को हम एनीमिया कह सकते हैं या उस पर्सन को एनीमिया हो सकता है जिसके अंदर आरबीसी की कमी होगी। Decreases condition of RBC called, अगर आरबीसी जो है वो डिक्रीज होंगी तो उस कंडीशन को, उस स्थिति को हम इरिथ्रोसाइटोपिनिया कहेंगे। ठीक है, यानी कि पीनिया वर्ड जहाँ पर लग जाता है उसका मतलब होता है कमी। ठीक है, तो decreases condition of RBC called erythrocytopenia. Increases of RBC में भी अगर आरबीसी बहुत ज़्यादा मात्रा में इंक्रीज हो रही हैं तो उस वो कौन सा डिजीज़ हो सकता है, उसको पॉलीसाइथेमिया हो सकता है। Increases condition of RBC called erythrocytosis, अगर आरबीसी का इंक्रीजेस हो रहा है तो उस स्थिति को, उस कंडीशन को हम इरिथ्रोसाइटोसिस कहेंगे। फोर्टी वन नंबर का क्वेश्चन है, sickle cell anaemia is which types of disease. जो सिकल सेल एनीमिया होता है वो किस प्रकार का डिजीज़ होता है, वो किस प्रकार का रोग होता है, तो यह एक जेनेटिक डिजीज़ होता है।
यानी कि सिकल सेल एनीमिया एक प्रकार का जेनेटिक अनुवांशिक रोग होता है, जेनेटिक डिजीज़ होता है। 42 नंबर का question, in sickle cell anaemia RBC which shape. Sickle cell anaemia में आरबीसी किस शेप की हो जाती हैं? तो लाइक हाफ मून, यानी कि जो हमारा चंद्रमा होता है उसका जो हाफ होता है, ठीक है, उस तरह या फिर हंसिया के आकार की हो जाती हैं। यानी कि सिकल सेल में, सिकल सेल एनीमिया अगर किसी को हुआ है तो उस पेशेंट की बॉडी में या उस पर्सन की बॉडी में जो आरबीसी का शेप होगा वो लाइक हाफ मून यानी कि आधे चंद्रमा के आकार का हो जाएगा या फिर हंसिया के जैसे हो जाएगी। क्या उसकी RBC. Nucleus discovered by, nucleus की खोज किसने की? तो न्यूक्लियस की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की। Quantity ratio of RBC and WBC, जो हमारे ब्लड में आरबीसी और डब्ल्यूबीसी होते हैं उनका क्वांटिटेटिव रेशियो क्या होता है? Six hundred is to one, यानी कि 600 आरबीसी अगर मिलेंगी तो उसमें एक डब्ल्यूबीसी मिलेंगी, 600 आरबीसी में एक डब्ल्यूबीसी पाई जाएंगी, ठीक है। तो इसलिए इसका रेशियो ये 600 पार्ट है ये आरबीसी का और 1 वाला पार्ट है ये डब्ल्यूबीसी का। तो quantitative ratio of RBC and WBC six hundred is to one. Most soluble gas in our blood, जो हमारे ब्लड में, हमारे खून में सबसे ज़्यादा मात्रा में सोल्यूबल होने वाली गैस कौन सी होती है? तो वो होती है सीओ यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड। लेकिन बहुत सारे लोगों को ये पता होगा या वो गेस करते हैं कि जो ऑक्सीजन होती है वही हमारे ब्लड को शुद्ध करती है, तो वही सबसे ज़्यादा सोल्यूबल होती है। तो ऐसा नहीं है, जो हमारे ब्लड में सबसे ज़्यादा मात्रा में सोल्यूबल गैस होती है वो कार्बन मोनोऑक्साइड होती है। 46 नंबर का question, heparin is a. Heparin जो होता है एक प्रकार का नेचुरल एंटीकोगुलेंट्स होता है और हिपेरिन कहाँ पर पाया जाता है ये भी देखते हैं। हिपेरिन हमारे ब्लड में पाया जाता है और हिपेरिन का सिंथेसाइज कहाँ पर होता है? लीवर में होता है। जो हिपेरिन होता है हमारा लीवर के द्वारा बनता है। तो सबसे पहले यहाँ पर ये जानिए कि हिपेरिन क्या होता है। तो हिपेरिन एक नेचुरल एंटीकोगुलेंट्स होता है। Where the formation of fat या बोन अकर इन, यानी कि मैंने आपसे बताया था कि जो ब्लड का फॉर्मेशन होता है वो बोन मैरो में होता है, या फिर जो आरबीसी होती है उनका जो फॉर्मेशन होता है वो बोन मैरो यानी कि अस्थि मज्जा में होता है। और वो किस टाइप की अस्थि मज्जा या बोन मैरो में होता है? वो रेड बोन मैरो में होता है। और येलो बोन मैरो में क्या होता है? Where the formation of fat और बोन अकर इन, यानी कि जो फैट होता है, ठीक है, या फिर बोन होता है, उनका फॉर्मेशन कहाँ पर होता है? तो आप बताएंगे येलो बोन मैरो में। और अगर पूछा जाए ब्लड का फॉर्मेशन तो रेड बोन मैरो में।
W B C is also called, W B C को और क्या कहा जाता है या फिर डब्ल्यू बी सी का अनदर नेम क्या होता है? तो ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है। तो डब्ल्यू बी सी का अनदर नेम ल्यूकोसाइट्स कहते हैं। Normal range of W B C, W B C का नॉर्मल रेंज क्या होता है? डब्ल्यू बी सी का नॉर्मल रेंज चार हज़ार से ग्यारह हज़ार पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड होता है। Where the formation of W B C takes place, यानी कि जो डब्ल्यू बी सी का फॉर्मेशन निर्माण कहाँ पर होता है? तो वो भी बोन मैरो में होता है। ठीक है, thank you, thank you so much दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर आपको फिफ्टी क्वेश्चन, ठीक है, blood hearts and circulatory system के फिफ्टी और क्वेश्चन हम आपको नेक्स्ट पार्ट में बताएंगे और ऐसे करके हम टोटल ढाई सौ क्वेश्चन कवर करेंगे। तो अभी बोर मत होइए। और ये स्टार्टिंग में आपके मैक्सिमम क्वेश्चन जो है ब्लड से रिलेटेड हैं और उसके बाद धीरे धीरे आपका हार्ट से, ठीक है, और टोटल सर्कुलेटरी सिस्टम के हम सारे एमसीक्यू इस पार्ट में कवर करेंगे। Okay, thank you, thank you, thank you so much दोस्तों। Bye bye, take care.